बुड मोनी टेन्थ क्लास तो कल हमने 5.1 अक्सरसाइज कम्पलीट कर ली थी 5.1 अक्सरसाइज में स्रिफ आपने क्वेस्टन नमबर 8 तक करने हैं 9 से लेकर 12 तक आपके इस लेवस में नहीं है अब आप हम आते हैं 5.2 में तो अक्सरसाइज 5.2 कात्रों बेसिक समझें क्या कहता है वो कि 5.2 अक्सरसाइज में अगर मेरे पास कोई एपी है 5 10 15 20 लाइक इस और मैं आपसे कहता हूं कि इस एपी की 50 टर्म निकालो थे तो अब मैं मैंने आहिकरम में इस निकालते हैं जो प्रीविस ट्रम है sch générbage कर देते हैं तो मेरे पास नेक्स ट्रम अरो को तो अब मैं इस को समय क्षोन्टी में 45 five फिर तो उसे प्रोलो जाएगी प्रम कैसे निकाल है तो नोंने एक short cut formula दे दिया शूट एन माइनस के वन डी इस वोट पूलूमा दे दिया इस फॉर्मूले के अंदर यह क्या है यह है यह है फस्त ट्रम वी क्या है कोमन डिफ्रेंस और एंड क्या है नम्ब्रों ट्रम यह वर्म अक्रों लुक्त करूंगा तो मेरे पास वो ट्रम आजाएगे जैसे यह आपके फिप्टीथ ट्रम निकालनी है कितना हो जाएगा 50 अगने वाजन और फैन प्रॉट्टी क्या होगा जाएगा 5 वो बी होगा सैकेट्र मेर्षट वर्म को मैनस कर देए वो मेरे पास क्या हो जाएगा, वो मेरे पास हो जाएगा, A, B, तो इस टाइप से आपने question solve करनी है, जिसे 5.2 का जो first question है, उसके अंदर table बनी हुई है, आप देख सके आपने मैं दिखाता हूँ, यह देखे, table बनी हुई है, इसके अंदर A क्या given है, 12, D क्या given है, 3, और N क्या given है, 9, T, N निखाला, T, N या फिर A, N दोनों same है, clear है, मैं आपको सामय निखाता हूँ, कि इस question में आपके पास, A क्या given है, A given है, 12, और D क्या given है, 3, N क्या given है, 9, और A, G, N क्या क्या given है, आपको find out करना है, ये करना है, तो आप देख सकते हो, क्या हो जाएगा, A, N equal to A plus में, N minus K1, D, A, N find out करना है, तो A कितना हूँ, 12, plus में, N कितना है, 9 में 7, 8, multiply में, D कितना है, 3, तो 12, plus में, 24, 36 क्या आजाए, उसका, A, N आजाएगा, ऐसे find out करना, A, N, मालकुछ पार्ट में, क्या find out करना, N, जे थर्ड पार्ट है, तो आपके सामने में दिखाता हूँ, थर्ड पार्ट में, A क्या दे रखा, 7, B क्या है, 3, और A, N दे दिया, 88, तो A, N दे रखा है, 88, A दे दिया मेरे पास, 7, और B दे दिया, 3, and find out करना है, थर्ड पार्ट, तो कैसे रिकाल लेंगे इसको हैं, इसमें, A, N, इक्वल टू, A, प्लस में, N, माइनस के वन, D, A, N की वेली कितनी हुए, 88, A कितना हुआ, 7, प्लस, N, माइनस के वन, तो N, माइनस के वन, कितना हो गया, F, N, माइन, find out करना है, B, कितना हो गया, 3, तो अब आप देख सकतो, 88, माइनस के 7, N, माइनस के 1, multiply में, 3, आपके पास आजागा है, आपकर 81, N, माइनस के 1, N, माइनस के 1, N, माइनस के 1, इक्वल टू, कितना है, 81, अप्लस में, 3, यहां से 32 जा, 6, 3, 7 जा, 21, आपके पास, इस टाइप से आपने N निकाला है, ठीक है, इस टाइप से आपने इन क्वेशनों को सोल करना है, आप देख सकते हो, question number, second में भी A दे रखा है, D दे रखा है, N दे रखा, A, N निकाला है, same value है, value put करने हैं, आपने, वो third में भी क्या 12 तरण निकाल ली है, A दे दिया, यहां से हम D निकाल सकते हैं, N के ताइप से दे दिया, इस टाइप से आप अपने math case, question number four तक solve कर सकते हैं, आज आपने अपने पॉप्पी में question number four तक solve कर लेने हैं, किसी बच्चे गो 5.1 और 5.2 के four questions तक किसी को कुछी प्रोलम आती है, तो मुझे कल को WhatsApp पर class लगेगी, जो मैं पर class जोइन करें, और अपने प्रोलम वहाँ पर share करें, ओके, thank you.